Hello guys, welcome back to another video. So जैसे कि आपको पता है SSC CHSL 2021 का रिजल्ट आउट हो गया है। 24/5/2022 से 10/6/2022 तक इसका एग्ज़ाम हुआ था और फाइनली इसका cut off रिलीज़ हो गया है। marks की आप अपने marks को कब देख पाएंगे, टीयर टू का एग्ज़ाम कब होगा वो भी डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जो cut off marks है वो देख लेते हैं। जर्नल में जो cut off marks है वन फोर्टी पॉइंट वन एट गया है, जिसमें क्वालिफाई कैंडिडेट यहाँ पर देख सकते हो seven thousand one hundred forty eight candidate हैं। एससी में cut off जो है one hundred twelve point eight six zero six one गई है और जो इसमें क्वालिफाइंग स्टूडेंट हैं eleven thousand six hundred seventy seven है। इसके बाद एसटी जो कैंडिडेट है इनकी cut off one hundred four point seven eight three six eight गई है, five thousand one hundred sixty seven student इसमें क्वालिफाई किए हैं। ओबीसी में और जो जर्नल है लगभग सेम है, बस पॉइंटों का डिफरेंस है। One hundred forty point one two three seven zero OBC का cut off है और twelve thousand nine hundred sixty seven student इसमें पास हुए हैं। ईडब्ल्यूएस की one thirty one point four zero eight three eight है और nine thousand one hundred forty seven student इसमें क्वालिफाई किए हैं। इसके बाद और जो कैटेगरी है ओ एच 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 यहाँ पर देख सकते हो जितने भी cut off है। टोटल इसमें नंबर ऑफ क्वालिफाइंग स्टूडेंट हैं fifty four thousand one hundred four four student इसमें क्वालिफाई हुए हैं। और जो इसका टीयर टू का अब डिस्क्रिप्टिव पेपर की डेट है वो भी इन्होंने बता दी है, यहाँ पर देख सकते हो। The descriptive paper of CHSL 2021 is schedule from eight nine two thousand twenty two, यानी कि ये अगस्त है, नवंबर में कंडक्ट हो जाएगा। नवंबर में 18 नवंबर को कंडक्ट होगा आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर। और जो marks हैं, चाहे आपने क्वालिफाई किया है या नहीं क्वालिफाई किया है, आप अपने marks अट्ठारह ग्यारह अगस्त से तीस अगस्त के बीच में देख सकते हो। ग्यारह अगस्त से तीस अगस्त के बीच में अपने marks आप देख सकते हो कि आपके कितने marks आए थे और कितने कम marks रहे, एनालिसिस भी कर सकते हो। इसके अलावा आप कैसे लॉगिन आईडी करना और पासवर्ड डालना, आपका जो marks हैं आ जाएगा। अगर आप पे रजिस्टर जो रोल नंबर है chsl 2021 का नहीं है, फिर भी आप लॉगिन आईडी और पासवर्ड से देख पाओगे। जब भी इसका marks आउट हो जाएगा मैं बता दूंगा कैसे चेक करना है। सो, यही अपडेट देना था कि इसका cut off जारी हो गया है, डिस्क्रिप्टिव पेपर की डेट भी आ गई है। डिस्क्रिप्टिव पेपर की डेट मैंने बताया आपको 18 नवंबर से, इसका 18 नवंबर को डिस्क्रिप्टिव पेपर है और जो marks हैं आप 11 अगस्त से 30 अगस्त के बीच में दे सकते हो। सो, बाकी कुछ भी अपडेट आता है एग्जाम से रिलेटेड तो मैं वीडियो के थ्रू अपडेट कर दूंगा। तो थैंक यू गाइस।